नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और आपका स्वागत है हमारे चैनल में। तो मोदी सरकार का एक और बड़ा फैसला, मोदी सरकार ने China को एक और झटका दिया है। तो इससे अब China की कमर टूट जाएगी। जिस तरीके से China हमें आंखें दिखा रहा था, अब मोदी सरकार उसको एक एक करके बड़े बड़े झटके दे रही है। तो import duty बढ़ाने जा रही है मोदी सरकार, जो China से सामान आता है। और इसी विषय पर चर्चा के लिए हमारे साथ हैं पवन त्यागी, जो राजनीतिक विशेषज्ञ हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
जी।
सर, China हमें लगातार आंखें दिखाता आ रहा है सीमा पर या पाकिस्तान का सपोर्ट करके, लेकिन अब मोदी सरकार ने ठान लिया है कि China को बर्बाद करके ही छोड़ेंगे, क्योंकि जिस तरीके से आज तक भारत उसको मदद करता रहा है, उसका व्यापार यहाँ फलता फूलता रहा है। एफडीआई ने प्रतिबंध लगाया, जो निवेश उनसे उनके तरफ से हो रहा था उस पर भी बैन लगा, उसके बाद भी कई सारे और वहां पर जो कंपनियां काम कर रही थी वो भी China से विमुख होकर भारत आ रही हैं। और उसके बाद जिस तरीके से मोदी सरकार ने अब ये बड़ा फैसला लिया है कि जो China से सामान आ रहे थे वो हमें काफी सस्ते मिलते थे, इसलिए लोग उसका यूज करते थे, अब उस पर import duty बढ़ाई जाएगी ताकि जो हमारे स्वदेशी माल है उसको लोग खरीद सके। तो ये जो इतना बड़ा झटका मोदी सरकार देने जा रही है, क्योंकि इससे पहले इतने बड़े झटके China को लग गए हैं कि उसकी बौखलाहट हमने देख ली है, इसके बाद China का क्या रुख होगा?
देखिए, China की एक नीति है कि उन उन्होंने एक किताब पढ़ी हुई है सदियों से, उनके यहाँ देश में मानी जाती है, art for war.
जी।
Art for war उन्हीं के एक सेना नायक ने किताब लिखी थी और उसमें उन्होंने सूत्र लिखा कि आप किसी भी देश को जीतने के लिए ज़रूरी नहीं है कि युद्ध ही करें, बिना युद्ध करे किसी देश को कैसे जीता जाए। तो उसमें टिप्स दी हैं और ये टिप है कि आप किसी को बिना लड़े हुए ही डराकर धमकाकर उसको आर्थिक गुलाम बनाकर उसको विजय प्राप्त कर सकते हो, माने कब्जा कर सकते हो। China इसी की तैयारी में भारत में छा रहा था। एक आप समझिए कि अगरबत्ती से लेके और ऊपर से बड़े बड़ी मशीनरी तक वो यहाँ निर्यात करता था। उसके बदले में भारत का एक बड़ा अमाउंट उस China के पास जा रहा था। एक तरफ हम आर्थिक गुलामी की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन ये मोदी सरकार जो है, इनकी नीति है कि जैसा सामने वाला दुश्मन का हथियार हो उसको उसी के हथियार से मारना, ये भी एक वॉर का तरीका है।
जी, जी, बिल्कुल।
और ये चाणक्य नीति है, भारतीय चाणक्य की नीति कि सामने वाला छल से काम करे तो छल से, बल से काम करे तो बल से, और अर्थ से करे तो आर्थिक मुकाबले पे उसका मुकाबला होना चाहिए।
जी। जी।
तो मोदी जी की नीति आज आप देखिए, China ने जो रणनीति अपनाई थी वो भारत में ज्यादातर चीजें एक्सपोर्ट कैसे कर रहा था कि वो भारत में उसने चीजों के रेट पता करे और उसके बाद भारत से कुछ समझौते करे। उस समझौते में एक्साइज ड्यूटी जो लगती है वो उसने कम कराई। तो हमारे देश ने import duty उसको कम किया हुआ था क्योंकि विदेशी सामान हमारे देश में आए ज़्यादा ज़्यादा, ये पहली सरकारों की नीति थी।
जी। जी।
लेकिन अभी मोदी जी ने तय किया है कि China से, स्पेशली China को झटका देने के लिए सरकार ने तय किया है कि China से आने वाला जो भी सामान है उस पर import duty बढ़ा दी जाएगी।
जी। जी।
और उसके कारण क्या होगा, तो केंद्रीय मंत्री Nitin Gadkari जी वो बता रहे थे एक उदाहरण देते हुए कि देखिए एक छोटी सी चीज है कि मोरवी में टाइल बना करती थी, लेकिन China ने अपने टाइल भेजने शुरू किए और मोरवी में जो टाइल बन रही है उससे कम रेट में भेजना शुरू किए।
जी।
तो business में कोई भी दुकान पे सामान खरीदने जाएगा तो वो रेट देखता है और क्वालिटी देखता है, तो क्वालिटी बेटर, रेट कम, और इसके कारण से मोरवी की टाइल कंपनियां जो बड़ी-बड़ी थी वो बंद होना शुरू हो गई और इसलिए भारत का टाइल उद्योग बहुत डाउन चला गया। लेकिन जब केंद्रीय सरकार ने बातचीत की कि भाई इसको कैसे उबारा जाए इस उद्योग को, तो उन्होंने सलाह दी कि भाई आप अपनी क्वालिटी को बढ़ाइए और आप अपना जो ये क्वालिटी के साथ साथ थोड़ा रेट भी डाउन करिए।
जी।
आमदनी एक टाइल में कम होगी लेकिन दूरगामी परिणाम उसके अच्छे होंगे, और उसके कारण से पूरे गुजरात का टाइल उद्योग दोबारा से स्टैंड कर गया और आज उसने फिर मार्केट में अपनी जगह बना ली है।
जी।
और इसी तरह मोदी जी ने जो योजना बनाई है कि आप देखिए कि आइसक्रीम हम खाते हैं, उसकी लकड़ी की जो चम्मच है वो चम्मच भी अब आप पहले आप देखते होंगे कुछ चम्मच वो थोड़ी कमजोर जरूर रहती होगी, वो भारतीय थी, लेकिन अभी जो फिनिशिंग वाली वारी है वो China से आ रही है, अगरबत्ती वहां से बन के आ रही है, प्लास्टिक की बोतल का ढक्कन वहां से आ रहा है, और ऐसे में China आंख दिखा रहा है।
China.
तो अब मोदी सरकार ने तय किया है कि China से आने वाले हर सामान पे जो import duty है उसको बढ़ा दिया जाएगा, और जब बढ़ा दिया जाएगा तो इतना बढ़ाया जाएगा कि भारतीय कंपनी उससे सस्ती दर पर सामान देंगी, और जब भारत में हमें कोई सामान China से सस्ता मिलेगा तो हम फिर China का माल क्यों खरीदेंगे? क्योंकि जो हमारे देश की भूमि पे कब्जा करे बैठा हो, जो हमें आंख दिखाता हो, जो हमारा नुकसान करता हो, आतंकवादियों के साथ मिलकर पाकिस्तान को बंदूक और गोले बारूद देकर हमारे सैनिकों पे फायर कराता हो, ऐसे दुश्मन देश को हम ऐसा मौका क्यों दें कि वो हमारे देश का एक भी रुपया अपने देश में ले जाए। और इसीलिए केंद्रीय सरकार ने ये नीति अपनी बदली है जिससे बहुत बड़ा झटका China को लगने वाला है। और आप देखिए कि आइसक्रीम की डंडी, अगरबत्ती, पीपीई किट, अभी पिछले ही दिनों मोदी जी के नेतृत्व में जब आह्वान किया गया कि वो जो China की पीपीई किट है उससे भी अच्छी क्वालिटी और एक चौथाई दाम पर भारतीय कंपनियों ने बनाना शुरू कर दिया। इसी से चार हजार करोड़ रुपया भारत का जो China में जाता वो बचत हुई है। और ये केवल थोड़े ही दिन का कमाल है। तो भारत सरकार ने ये तय कर दिया है कि अब China से हम कोई भी ऐसा डीलिंग नहीं करेंगे, उसको लाभ पहुंचे। import duty बढ़ाकर वास्तव में बहुत बड़ा झटका China को दिया है।
जी बिल्कुल, जनता ये बात कहती आ रही है कि हम China से लेने नहीं जाते, अगर सरकार बैन कर दी तो हम खरीदेंगे नहीं, सरकार को बैन करना चाहिए। लगातार सोशल मीडिया पर हो या आम जनता इसकी मांग करती आ रही है कि China का जो सामान है उसको बैन करना चाहिए। अब मोदी सरकार ने जो ये फैसला लिया, import duty बढ़ेगी, उसके सामान महंगे हो जाएंगे, तो हम खुद ब खुद जो हमारे देश में बने हुए हैं और जो import duty बढ़ेगी और जिस तरीके से स्वदेशी अपनाने की बात मोदी सरकार कह रही है, उनको मदद दे रही है, तो इससे ये भी सामने आ रहा है कि जो हमारे देश में अब प्रोडक्ट बनेंगे वो सस्ते मिलेंगे हमें, यानी कि China से सस्ते हो जाएंगे और China का सामान महंगा इसलिए नहीं क्योंकि import duty बढ़ाई। अब उनको सरकार सहायता देगी जो हमारे लोकल प्रोडक्ट हैं तो वो अपनी क्वालिटी बढ़ाएंगे और प्राइस को भी कम करेंगे क्योंकि सरकार की मदद होगी। तो इससे ये समझने की बात होगी कि स्वदेशी को बढ़ावा देने के लिए और भारत को विश्वगुरु बनाने के लिए मोदी सरकार की ये कितनी बड़ी रणनीति है और वहीं पर China के लिए कितना बड़ा झटका है। China की कमर अब पूरी तरीके से धीरे-धीरे टूट रही है क्योंकि अब उसको भारत की तरफ से भी बड़े-बड़े झटके लग रहे हैं क्योंकि अमेरिका और China की ट्रेड वॉर पहले से ही चल रही है। तो China अब अपनी औकात में कुछ दिनों में ही आ जाएगा क्योंकि अभी हमने देखे उसके सुर नरम पड़ने लगे हैं।
तो आप देखिए, जिस तरह से आपने कहा अभी स्वदेशी, ये ऐसा बड़ा अभियान है कि गांधी जी ने अंग्रेजों के विरुद्ध किया था, तो अंग्रेजों को भी भारत छोड़ के जाना पड़ा।
जी जी जी
और हर चीज हम भारत वाले हर सरकार पे ना छोड़ दें।
जी
हम लोग जैसे अभी आपने कहा कि लोग कहते हैं सरकार बैन क्यों नहीं करती, भाई ये देखिए, ये हाँ लोग कहते हैं जी China हम लेने थोड़ी जाते हैं, China से सरकार बैन कर दे।
जी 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 हम China झोला लेके नहीं जाते। जी
लेकिन आप एक बात समझिए, जो नीति को समझता है, जो विदेश नीति को समझता है और उद्योग नीति को समझता है, वो ये समझता है कि कोई भी देश किसी भी देश पर बैन नहीं लगा सकता, क्योंकि समझौता है।
जी
बहुत सारा सामान हमारा उस देश को चाहिए और बहुत सारा सामान उस देश से हमें चाहिए, लेकिन हम क्या लेंगे और क्या देंगे ये हमें तय करना है। तो बहुत सारी चीजें देश की जनता के ऊपर है। अगर मान लीजिए जनता कहेगी कि हमें तो China का सामान ही चाहिए और हम बाजार में उसी को खरीद, तो बाजार तो मांग और सप्लाई पर चलता है। तो भारतीय लोगों को इससे ज्यादा खुला कोई नहीं कह सकता, जैसा मोदी जी ने खुलेआम पूरे राष्ट्र को संबोधित करते हुए स्वदेशी का अभियान किया, आह्वान किया लोगों का। ऐसा प्रधानमंत्री जितने इतना स्पष्ट बोला हो, केवल China का नाम ही नहीं लिया, बस इतनी कसर छोड़ी है, जो कि इस समय जैसे हालात चल रहे हैं उस हालात में हम सबने समझ लिया है कि मोदी जी का इशारा China की तरफ था। वो एक संवैधानिक पद पर बैठे हैं, वो प्रधानमंत्री हैं एक देश के, वो खुलकर ये नहीं कह सकते कि आप China का सामान ना लें। लेकिन हम भारतवासियों को समझना होगा कि हमें हमारे देश का भविष्य बनाना है, हमें हमारे देश को विश्वगुरु बनाना है, तो कुछ जिम्मेदारी हमारी भी है।
उन्होंने बैन नहीं किया है, ड्यूटी बढ़ाई है, तो भारत की जो कंपनियां हैं अब उनकी जिम्मेदारी बनती है एक तरफ कि वो भारतवासियों को अच्छी क्वालिटी का सामान China से भी सस्ती दर पर उपलब्ध कराने के लिए प्रयास करें। दूसरी तरफ हम भारतवासियों की भी जिम्मेदारी बनती है कि क्वालिटी में अगर एक दो परसेंट का कोई हमें China से कम भी क्वालिटी का सामान मिल रहा है और वो भारतीय है तो हमें भारतीय होने पर गर्व करना है और पैसे की तरफ थोड़ा ध्यान ना देकर अगर थोड़े दिन कष्ट हमने सहन कर दिया तो China का सिकंजा यहां से भाग जाएगा और हम वापस इस देश को मजबूत कर सकेंगे। तो भारतीयों की भी जिम्मेदारी बनती है कि हम विदेशी चीजों की तरफ लालायित ना हो। आपको बता दूं कि पेटीएम है, वो पेटीएम में इन्वेस्टमेंट है China की। हम बहुत सारी चीज पेटीएम करते हैं, लेकिन उसके बजाय मोदी सरकार जब आई है उसके बाद भीम ऐप डेवलप किया और वो भीम ऐप पेटीएम से कई गुना अच्छा है, लेकिन हम भीम ऐप को इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि हमें स्वदेशी का इस्तेमाल करने में कुछ गर्व महसूस नहीं होता। लेकिन अब समय है कि हम इस बात को समझें कि China का कोई भी प्रोडक्ट, China की कोई भी चीज हम उसको यूज नहीं करेंगे जब तक कि बहुत ज्यादा जरूरत ना हो। हमारे देश के उद्योग चलाने वाले लोग और हमारे देश के ग्रामीण अंचल और हमारे देश की सरकार हर उस चीज को बनाने में सक्षम है जो हमें चाहिए।
जी बिल्कुल सही कहा आपने। लोगों की यह मांग रही है कि अगर China का हम प्रोडक्ट ना यूज करें, बहुत सारे ऐप की भी बात करते हैं, अगर हम ना यूज करें तो क्या करें, सब्स्टिट्यूट हमारे पास नहीं है। तो मोदी सरकार इस पर भी जोर दे रही है कि हमारे पास सब्स्टिट्यूट होगा तो जब लोगों को वो चीज जो China दे रहा अगर हम उसको देंगे तो लोग China के पास क्यों जाएंगे अगर उसका प्रोडक्ट महंगा और सिक्योरिटी के साथ भी अगर खतरा है, चाहे वो ऐप की बात हो या प्रोडक्ट की बात हो, क्योंकि हमारे देश की सुरक्षा सबसे अहम है और उसके लिए हम China के कोई भी, China का कोई प्रोडक्ट हो या ऐप हो उसका इस्तेमाल ना करें। ये हमारी जिम्मेदारी है एक नागरिक होने के नाते। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, और आप लोग भी इस बात का ध्यान रखें कि China का कोई भी प्रोडक्ट इस्तेमाल ना करें।